नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि इसिस टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, इसिस टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इसिस टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं इसिस एक ब्रैंड नेम है, इसिस टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन इसो में प्राजोल 40 mg होता है, इसिस टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है, इसिस टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बध अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़ से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Isis Tablet को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर Isis Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा Isis Tablet का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी Isis Tablet का उपयोग किया जाता है। Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में इस इस Tablet की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में इस इस Tablet की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं। इसके अलावा इस इस Tablet की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में Cubs की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक इस Tablet का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक इस Tablet को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैल्शियम, आइरन और मैगनेशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना इस इस Tablet को दो सप्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार इस इस Tablet को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। आस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड़िया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। इस इस Tablet की वज़ह से आस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब इस इस Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अब हम डिसकस करेंगे की इस इस Tablet को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर इस इस Tablet को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। इस इस Tablet को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इस इस Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।